हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन जुलाई और आज भैया Wipro के शेयर में एक बड़ी रफ्तार आई है, सात परसेंट की तेज़ी। बहुत महीनों बाद Wipro के शेयर ने सिंगल डे में इतनी बड़ी तेज़ी दिखाई है और काफ़ी अच्छी बात है। ये पाँच सौ साठ रुपये तक शेयर पहुंच चुका है। और अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये शेयर टूट रहा था तब मैंने कई सारे videos बनाए थे कि देखो ये जो गिरावट है ना, याद रखिए बहुत जल्दी तेज़ी आई। देखिए पूरे महीने तक टूटता रहा, पाँच सौ साठ पर ही था, ठीक है, शुरुआती दौर में टूट टूट कर नीचे गया और एक ही झटके में सारा कामकाज इसने वसूल कर दिया। इतनी बड़ी रफ्तार दिखा दी एक ही दिन में। तो ये बहुत अच्छी बात है। और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Wipro के शेयर में आखिर इतनी बड़ी तेज़ी क्यों आई और मौका बन रहा है कि नहीं बाइंग का, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को मैं शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Wipro का शेयर पाँच सौ साठ रुपये का शेयर है और एक महीने में अच्छी खासी तेज़ी दिखाई है। और एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए, आप जब भी कोई शेयर अपने पोर्टफोलियो में शामिल करते हैं तो आप हमेशा दो चीज़ों के बारे में सबसे पहले उसको सोचते हैं कि क्या इस शेयर को मैं इन्वेस्टमेंट पर्पस से ले रहा हूँ या ट्रेडिंग पर्पस से ले रहा हूँ। अगर आप इन्वेस्टमेंट पर्पस से ले रहे हैं तो भैया वो शेयर फंडामेंटली स्ट्रांग होना चाहिए, लॉन्ग टर्म का उसका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर होना चाहिए और फ्यूचर उसका ब्राइट होना चाहिए, जैसे कि Wipro का है। Wipro को मैं हमेशा मानता हूँ कि Wipro हो गया, इन्फोसिस हो गया, ये ऐसे शेयर्स हैं जिसको हम इन्वेस्टमेंट पर्पस से लेते हैं कि जिसको हम अपने पोर्टफोलियो में कम से कम दो तीन साल के लिए तो जगह देते ही है और उससे ज़्यादा भी हम इसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। तो ये हो गया इन्वेस्टमेंट पर्पस। और Wipro को मैं हमेशा मानता हूं कि ये शेयर कभी भी ट्रेडिंग करने लायक नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट करने लायक शेयर है। जब भी मौका मिले खरीदारी करने लायक शेयर है। ट्रेडिंग वाले शेयर कौन से होते हैं कि यार फ्यूचर उतना अच्छा नहीं है लेकिन हाँ चलेगा अभी एक महीने, ठीक है, तो चलो एक दो महीने के लिए खरीद लेते हैं, बाद में अब, अब बाद में जब तेज़ी आएगी इसको बेच देंगे, वापस किसी और में निवेश करेंगे। तो ये चीज़ होती है ट्रेडिंग वाली। तो मैं हमेशा मानता हूँ कि Wipro एक इन्वेस्टमेंट पर्पस वाला शेयर है। पहली चीज़, इसको कभी भी कभी भी कभी भी बेचना नहीं चाहिए, बल्कि आप जब चाहे हर गिरावट में यहाँ पर एडिशन कर सकते हैं, अक्यूमुलेट कर सकते हैं यहाँ पर हर गिरावट में। यहाँ पर आप देखिए अच्छी खासी तेज़ी बनी और तेज़ी की जो वजह है उसकी एक बड़ी वजह यह है कि Wipro वेंचर का जो पोर्टफोलियो है वो 250 मिलियन डॉलर तक का पहुंच चुका है और उन्होंने ग्लोबली, इंडिया के बाहर भी ग्लोबली 25 जितनी कंपनियों में निवेश करके रखा हुआ है।
मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर वो इनका जो निवेश है अगर वो बढ़ रहा है तो ऑटोमेटिकली Wipro की वैल्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पर बढ़ रही है। जिन कंपनियों में Wipro का निवेश है अगर वो कंपनियां बढ़ती है, उनकी वैल्यूएशन बढ़ती है, तो ओवरऑल इनका ये जो निवेश है वो बढ़ रहा है। और ये किसी और ने नहीं भैया, उनके चेयरमैन ने कहा है, रशीद प्रेमजी जो है उनका ये स्टेटमेंट है। उनकी सेवेंटी फिफ्थ एनुअल जनरल मीटिंग थी, उन, उस मीटिंग में इन्होंने ये चीज़ें बताई है। और उनका ये भी कहना है कि आने वाले वक्त में हम अपना ये जो इन्वेस्टमेंट है उसको और बढ़ाएंगे। एक और अच्छी बात है कि पेंडेमिक के दौर में पचपन परसेंट जितने इंडिया बेस्ड Wipro के एम्प्लॉयज़ है उनका फुल्ली वैक्सीनेशन हो चुका है, ठीक है। एक और चीज़ है यहाँ पर कि अजीज़ प्रेमजी जो भैया Wipro की करता धरता है, उनकी जो चैरिटी फर्म है उन्होंने पिछले पाँच सालों में अट्ठारह हजार करोड़ रुपए उनको मिले हैं Wipro के बाईबैक और डिविडेंड सबको मिलाकर। तो ये एक बड़ी बात है कि भैया इनका एक देखिए, जो भी अजीज़ प्रेमजी का जो, जो, जो चैरिटी फर्म है Wipro का, वहाँ पर एक बड़ा पैसा जाता है, मतलब Wipro के शेयर बढ़ेंगे तो जो चैरिटी फर्म की भी कुछ होल्डिंग है यहाँ पर वो भैया बढ़ने वाली है, उनको भी डिविडेंड मिलता है, बाईबैक का मौका उनको भी मिलता है, और तो और कई सारी चीज़ें बोनस वगैरह भी उनको मिलते रहते हैं। तो ये भी एक अच्छी बात है। एक और अपडेट यहाँ पर वो है कि देखो कल Wipro के रिजल्ट्स आने वाले, ठीक है, और रिजल्ट्स जो है वो अच्छे आएंगे। चौदह से उन्नीस परसेंट का जंप हमें Wipro के कल के आने वाले रिजल्ट्स में देखने को मिल सकता है। ये एक रिपोर्ट है, ठीक है, ये एक रिपोर्ट कहती है कि Wipro के रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि Wipro के रिजल्ट्स अच्छे आएंगे कि नहीं उसके लिए आपको आज जो इन्फोसिस के रिजल्ट्स आने वाले हैं उसको देखना चाहिए। देखिए शाम को जैसे ही रिजल्ट्स आ जाएंगे, डेफिनेटली मैं इन्फोसिस के जैसे ही रिजल्ट्स आएंगे मैं वीडियो बनाकर आपको अपडेट भी कर दूंगा कि कैसे रिजल्ट्स हैं। और देखिए जितना ग्रोथ आपको इन्फोसिस में देखने को मिलेगा उसी के आसपास का ग्रोथ आपको Wipro में भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिए एक साल में डेढ़ सौ परसेंट का ग्रोथ है, दो सौ पच्चीस से पाँच सौ साठ रुपये का लेवल छुआ है और अब तक का हाइज बना है, ये अब तक का सबसे बड़ा हाइज बना है Wipro का। तीन साल में एक सौ पैंसठ परसेंट का ग्रोथ है। लेकिन हमें यहाँ पर ये नहीं भूलना चाहिए, देखिए द, द, अगर मैं दस साल का भी चार्ट दिखाऊँ तो आप ये कहोगे कि यार Wipro ने दस साल में रिटर्न जो दिया है वो सिर्फ दो सौ साठ परसेंट का है, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो वो कई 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 गुना ज़्यादा है, क्योंकि Wipro ने कई बार बोनस पे किया है, कई बार डिविडेंड अच्छा खासा पे किया है, बाईबैक लेकर आए हैं ये। तो याद रखिए Wipro, जैसे कि मैंने आपको एक वीडियो मैंने बनाया था बहुत पहले, अभी हाल मतलब पिछले महीने ही बनाया था, कि अगर आपने चालीस साल पहले दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट Wipro में किया होता तो आज वो दस हज़ार रुपये एक हज़ार चार सौ करोड़ बन गए होते।
एक हज़ार चार सौ करोड़। यहाँ पर आप देखेंगे तो लार्ज कैप शेयर है, तीन लाख करोड़, तीन लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। एनएसई में देखें तो तीन करोड़ के आसपास का वॉल्यूम ट्रेड है, बड़ी क्वांटिटी में लोग खरीदारी बिकवाली में लगे हैं। यहाँ पर 73% से भी ज़्यादा की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 9.21% की होल्डिंग एफआईएस के पास है, 2.33% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड, 3.76% की होल्डिंग इंश्योरेंस कंपनी के पास है। Wipro के बारे में देखें तो Wipro अभी भी काफ़ी सस्ते पी के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 26 के आसपास का, जो मैं मानता हूँ कि काफ़ी बेहतर पी रेशियो है। अभी भी इतना महंगा नहीं हुआ है Wipro का शेयर। और डिविडेंड हालांकि 50% का है, लेकिन बोनस के लिए ये शेयर जाना जाता है, तो अगर आप बोनस को काउंट करेंगे तो भाई साहब बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेंगे रिजल्ट्स आपको। टेक्निकल रेटिंग शानदार है, तेजी के संकेत बने हुए हैं। According to money control user 94% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 4% लोग बेचने की, 2% लोग यहाँ पर होल्ड करने की बात कर रहे हैं। टारगेट्स अभी भी ऊपर के हैं, 610, 600 के ऊपर के टारगेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, तो अच्छी बात है। और ये टारगेट बहुत जल्दी अचीव भी होंगे। कंपनी के रेवेन्यू आप देखिए, सालाना रेवेन्यू में अच्छा खासा उछाल है। इवन कोरोना काल में जहां बाकी के रेवेन्यू कम हुए हैं, वहां Wipro के रेवेन्यू में उछाल है। IT कंपनियों के रेवेन्यू जो है वो बढ़े हैं, क्योंकि उन्होंने कॉस्ट कटिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस किया था, तो रेवेन्यू बहुत ज़्यादा बढ़े हैं। पिछले साल अगर देखें तो अब तक का सबसे ज़्यादा मुनाफा इस कंपनी ने कमाया है और साल दर साल इनके रेवेन्यू बढ़ रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो Wipro के बारे में मैं इतना कहूँगा कि देखिए कल रिजल्ट्स आने वाले हैं, लेकिन कल अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो एकदम से यहाँ पर कूदने की ज़रूरत नहीं, लेकिन हाँ खरीदारी करी तो बने रहिए। फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो पाँच सौ पचास रुपये के नीचे जब भी शेयर जाता है खरीदारी के मौके यहाँ पर बनेंगे। और गलती से भी 520, 525 का लेवल आ गया तब तो भैया बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटीज़ होती है बाइंग की, तो उस लेवल को तो कभी मिस नहीं करना चाहिए, ये मेरा मानना है। और दूसरी तरफ जो रिजल्ट्स आने वाले हैं इन्फोसिस के आज के, वो रिजल्ट्स कैसे आएंगे और उस रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग देखिए इन्फोसिस में आज, इन्फोसिस में भी आज तेज़ी देखने को मिली है, ठीक है, तो नतीजे आ जाएंगे कल मॉर्निंग में, उस नतीजे का क्या असर देखने को मिलेगा शेयर के प्राइस पर वो देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि देखिए पिछली बार क्या हुआ था कि रिजल्ट्स अच्छे आए थे लेकिन रिजल्ट्स के बाद शेयर टूटे थे IT के, ठीक है, लेकिन टूटने के बाद वापस जंप भी आया था, इसमें कोई शक नहीं है। तो Wipro के बारे में मैं भी इतना ही कहूँगा कि देखिए दोनों सेम तरीके से फॉलो करेंगे एक, एक दूसरे को। अगर मान लीजिए कि इन्फोसिस के रिजल्ट्स आज अच्छे आते हैं लेकिन फिर भी कल उसके शेयर प्राइस में गिरावट आती है, तो हम ये मान के चल सकते हैं कि Wipro के नतीजे अच्छे आएंगे लेकिन फिर भी आपको शेयर प्राइस में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिलेगी या फिर उतना बड़ा जंप देखने को नहीं मिलेगा शेयर में। तो उस चीज़ को देखिए इन्फोसिस का रेफरेंस लेकर हम Wipro में ट्रेडिंग कर सकते हैं परसों के वक्त में, आ, मतलब कल के दिन में। तो अगेन कहूँगा Wipro, देखिए अगेन मैं Wipro के बारे में एक चीज़ तो मेरी साफ है भाई साहब के इसको लॉन्ग टर्म में अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना चाहिए। यहाँ पर खरीदारी बिकवाली वाला गेम नहीं कर खेलना चाहिए कभी भी। खरीदो, गिरावट में ऐड करते रहो, बल्कि पैनिक में आकर बेचो मत, क्योंकि याद रहे ये वो कंपनी है जिन्होंने कईयों को करोड़पति बनाया है और आने वाले दिनों में भी कईयों को और बड़े करोड़पति लखपति बनाने वाले का दमखम रखता है ये। तो Wipro के बारे में इतना ही कहूँगा, लॉन्ग टर्म का शेयर है, बेचने की गलती कभी भी नहीं करनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और Wipro लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.